संकेत जो बताते हैं फेफड़ के खराँ आपको जो जानना चाहेے कि फेफलों का क्या का रहे है फेफड़ हमारे शरीर में औक्सिजन की प्रयाफ मात्रा को उप्लब कराते आगर किसी कारण से वह मातराद कम होने लगती है या फेफलो में कोई प्राबलम होती है तो हमारी शेर को परयाथ औक्सयजं नहीं मिलती है जिसके हमारा शेरल प्भावित होता है इसके लिए मैं आपको बताऊँगा कि इसके कौन-कौन से संकेथ हैं जिनके द्वारा हम जान सकते हैं कि हमारे फेफलो में कहीं कोई प्रॉब्लम आ रहे हैं एक चीज होती है क्रॉनिक कफ लंग सेसिशन के अनुसार ये कहा गया है कि यदि कोई कफ या कोई प्रॉब्लम आपको लगातार आठ सब्ताहर से हो रही है इसका मतलबिया कि कही ना कहीं वो फेफलों को एफेक्ट कर रही है। कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आपके फेफलों में हो रही है जिसको आपको ध्यान देना चाहिए और किसी कुशल चिकश्सक के दौरा इसकी चिकश्सक परानी चाहिए। खराब कोशन और लाइफ स्टाइल के कारण बहुं सारे ऐसे उपद्रव होते हैं जो हमारे फिफणों को खराब करने में सहायक होते हैं आजकल आप देख रहे हैं कि अधिक तरह इस्थानों पर पॉलिशन बहुत ज़्यादा हो रहा है कहीं जर्स पॉलिशन है कहीं नवाइज पॉलिशन है पूरा शहर जगय जगय धूल मिट्नी से भरा हुआ है इन सब के कारण भी क्योंकि यह हमारे शरीर में हमारे फिफणों म में हावा के द्वारा जाते हैं और जाकर के अंदर डिपॉजित होते हैं उनके कारण भी हमारे लंग्स जो है वह एफेक्टेट होते हैं कई प्रकार की बीमारियां उत्पन हो जाती है और हमारे स्विफणों की छंता में बहुत जादा अंतर आ जाता है हमें चाहिए कि जाने से बचना चाहिए हमको ऐसे स्विफणों का गर जाना बहुत ही आवजशक हो तो हम मास्क का प्रियोग करें अधिक समय तक भापन ना रुपें इससे हमारे फेफ्णों की छंता है वह प्रबाबित ना हो जब आपको लगे कि आपको सांस देने में तकलिफ हो रही है और य DLC इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई ऐसी बात जरूर है जो आपको परिशान कर रही है उनकी जो फेफ्णों का स्वास्त कहीं ना कहीं इंपेड नहीं और उसके कारण नहीं एसा हो रहा है कि आपकी सांस दुल रही है अथभा सांस लेने में कोई तकलीफ अक्मान हो रही ह तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप सही समय पर जितनी शीगृता हो सके किसी चिकेश्सक से प्रामर्ष लें और उसकी चिकेश्सा पूर रूरूप से कराएं कि अगभी शरीर का बजन भी कम होने लगता है उसका भी एक कारण है लोगों को फेफ़णों का ट्यूबर कोलसिस या अन्यकोई बीमारी हो जाती है इसके कारण बजन कम होना सुरूरो जाता है भूग लगना कम हो जाता है शरीर में जर बना रहता है अगर यह सबदक्षन हमारा खिफणों का स्वास्त खराब हो जाता है, बहुत से लोग दुमुमरपान करते हैं। दुमुरपान करने से, अथवा कुछ अन्यनशे करने से हमारे खिफणों के स्वास्त पहो पाता है। और जब फिफले स्वस्त तंदुस्त नहीं होते हैं, तो यह हमारा शरीर भी तंदुस्त नहीं होता है। पूल रूप से, जिस प्रकार से जोष्टे काम करना चाहिए वो नहीं हो पाता है। पुल प्रयापक अक्सिजन ना मिलने के कारए हमारे श्रीर के अनर्जी कंँ हने लगती है जिसके कारए हम बीमार हो जाते है। आज के इस वीडियो में मैंने आपको बारे में बहुत कुछ बताया है। और लंग्स में क्या-क्या बीमारियां हो ज़कती हैं, क्या-क्या परशानियां हो ज़कती हैं, उनके बारे मैं आपको बताने की कोशिश की है, और यदि आपको लगता है कि इसमें से कोई भी लक्षन आप में है, आप इसी बीमारी से आप पीडिक हैं, तो आप इस वीडियो के बारे में आपको जानकरी दी जाए तो उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में जाकर उस बीमारी के बारे में मेरे पुलिक सकते हैं इससे उसके बारे में वीडियो बनाया जा सकते हैं धन्यवाद